आज आपको बताऊंगा कि क्या डायाबिटीज एक पारिवारिक बिमारी है डायाबिटीज कई विकारों की एक जटिल समू है जिसकी पहचान लगातार रहने वाले हाइपर ग्लाइसीमिया माने रख्त में ग्लुकोस की अधिकता से होती है दो प्रकार के है टाइप 1 टाइप 2 ये दोनों ही कुछ अनुवन्शिक और परियावरणी ये जोकम के कारण होते है अनुवन्शिक कारणों से कुछ लोगों को डायाबिटीज होने की संभावना ज्यादा होती है लेकिन डाय परियावरण की कई चीजे इसकी शुरुवात का कारण बनती है सिर्फ जिन सीव इस बीमारी का कारण नहीं है समरुप जुडवा इसका एक प्रमान एक को है एक को नहीं है ऐसा भी है लेकिन अगर एक जुडवे को है तो दुसरे को टाइप 2 डायाबिटीज होने की आज आपको बताऊंगा क्या टाइप 1 डायाबिटीज आनुवांशिक होता है टाइप 1 डायाबिटीज का पारिवारिक इतियास रखने वाले लोगों को ये बीमारी होने की संभावना सामन्य से ज्यादा है और ये एक आटो इम्म्यून बीमारी है यानि कि इसमें शरीर की होग प्रतिकारक प्रणाली स्वस्त कोशी का पर हमला कर देती है इसे अक्सर अल्प व्यस्तक डायाबिटीज कहा जाता है क्योंकि ये बीमारी ज्यादा तर बचपन में होती है और फिर जीवन भर रहती है जिन लोगों को ये बीमारी है उनके रख्त में ओटो इम्म्यून एंटीबोडीज कई वर्सों तक बीना कोई लक्षन दिखाए रहा सकते हैं परिणाम स्वरो ये बीमारी समय के साथ बढ़ती है या फिर ओटो इम्म्यून एंटीबोडीज के किसी विशिष्ट कारण से सक्रियों होने के बार इसके लक्षन दिखाई देते हैं डायाबिट जी ये समझाने की कोशिस करूंगा कि अगली पीडी को डायाबिटीज होने का खतरा कैसे कम किया जा सकता है अनुवानसिखळाबिटीज का सिर्फ एक कारण हो सकता है लेकिन जीवण सहिली डायाबिटीज पीडितों के जीवण में आहम भूमी का निबाती है जीवन सहली के चुनाव डायाबिटिस का खास तूर पर टाइप 2 डायाबिटिस का जोखिम कम करने में लोगों की मदद करते हैं एसी स्तिती में अपनाये जाने वाले जीवन सहली के कुछ बदलाव है जैसे के सरीर का स्वस्त वजन बनाये रखना सारेजिक रुप से सक्रिया रहना और स्वस्त एवं संतुलिक आर देना यह बताने की कोशिस कर रहा हूं कि डायाबिटिस वाले को परिवार वाले किस तरह मदद कर सकते हैं टायाबिटिस के बदलाव योग्य जोकिम के कारों को के सुधार में परिवार के आहम भूमिका होती है मोटापा टायाबिटिस का सबसे बड़ा बदलाव योग्य जोकिम का कारण है सभी को शरीर का स्वस्ट वजन और कमर का उचित आकार बनाये रखने के लिए प्रोस्टाइट किया जाना चाहिए डायबिटीज और डायबिटीज से उत्पन्न समस्याओं से पीडिक वहस का अपनी बिमारी पर नियंत्रण और जिवन स्थर में सुधार के लिए परिवार के सयोग पर निर्वर होते हैं डायबिटिस के कारण परिवारों के लिए जिम्मेदारी बाटना, दीन चर्या बदलना और परिवार की भुमिकाओ की चर्चा करना ज़रूरी है, हो सकता है देखा गया है कि कम जगडे, अच्छे आपसी संबन और एक दूसरे के लिए प्रेम और लगाओ डायबिटिस के कारे करम का पालन करने में सायक होता है आपको बताऊंगा कि डायबिटिस संबन्दित आपात कालिंज स्थिती क्या हो सकती है इंसुलिन डायबिटिस के उप्चार का प्रमुक विकल्प है और बहुत ज्यादा या बहुत कम इंसुलिन लेना एक सामन्य प्राण गातक स्थिती है बहुत ज्यादा इंसुलिन ब्लड ग्लुकोस के निमनस्तर हाइपोग्लाइसेमिया का कारण बन सकता है जिससे इंसुलिन आगात की स्थिती पैदा हो जाती है और परियाब तो इंसुलिन से ब्लड ग्लुकोस का स्थर बहुत बढ़ जाता है यानि कि हाइपरग्लाइसीमिया की स्तिती पेदा हो जाती है जो डायबिटिक कोमा का भी रूप ले सकती है हाइपरग्लाइसीमिया या हाइपोग्लाइसीमिया के संत्यतों और लक्षनों की तुलना करके आसानी से पता लगाया जा सकता है कि किसी व्यक्ति का ब्लड सुगर बहुत ज्यादा है या बहुत कम